Goldie's Kitchen को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं गोल्डी और आप सभी का Goldie's Kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
आज हम अपने किचन में Condensed Milk बनाएंगे। इसे मिठाई मेड भी कहते हैं। Condensed Milk को बनाने में एक घंटे तो लग जाते हैं, लेकिन आज हम बहुत ही आसानी तरीके से Condensed Milk बनाएंगे, वो भी सिर्फ दो मिनट में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से। ये Condensed Milk मार्केट से बहुत ही सस्ती होगी और मार्केट से बहुत ही अच्छी होगी। आप इस Condensed Milk का यूज़ किसी भी तरह की मिठाई बनाने के लिए कर सकते हैं। आप इसे लड्डू बना सकते हैं, पेड़े बना सकते हैं, बर्फ़ी बना सकते हैं, या फिर आप इसे खीर में डाल सकते हैं। तरह तरह के इसे स्वीट्स आप बना सकते हैं। तो आइए हम इस Recipe की शुरुआत करते हैं और झटपट Condensed Milk तैयार कर लेते हैं, वो भी सिर्फ दो मिनट में। अगर आप इसी तरीके से क्विक और इनोवेटिव Recipe देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए मेरे वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे क्लिक करके मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। बगल में एक छोटी सी घंटी नजर आएगी, उसे भी दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Condensed Milk तैयार करने के लिए हमने 100 ग्राम मिल्क पाउडर ले लिया है। यहाँ हमने नेस्ले ब्रांड का मिल्क पाउडर लिया है, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। 50 ग्राम हमने पीसी हुई चीनी ले ली है। अगर आपके पास खड़ी चीनी है तो आप उसे मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड कर लीजिए। एक चौथाई कप हमने घी ले लिया है, आप चाहें तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून हमने कॉर्नफ्लावर ले लिया है, हाफ टेबल स्पून हमने बेकिंग पाउडर लिया है। तो आइए हम इस Recipe की शुरुआत कर लेते हैं और Condensed Milk तैयार कर लेते हैं। Condensed Milk तैयार करने के लिए यहाँ हमने एक बड़ा सा बोल ले लिया है। हमें सारे इंग्रेडिएंट्स को इसमें डालकर मिक्स करना है। हम इसमें सबसे पहले मिल्क पाउडर ऐड करेंगे 100 ग्राम के करीब। साथ ही साथ हम इसमें शुगर पाउडर ऐड कर देंगे 50 ग्राम के करीब या हाफ कप। और अब इसमें हम वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर देंगे। और अब आ रही है इसमें half table spoon baking powder add कर देंगे। हम इसमें हाफ टेबल स्पून के करीब बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे। हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें सबसे पहले हाफ कप के करीब हल्का गुनगुना पानी ऐड कर देंगे और इसका एक बढ़िया सा घोल तैयार कर लेंगे। हम इसका बहुत ज़्यादा गाढ़ा घोल नहीं तैयार करना है, हमें इसे थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म वाला घोल तैयार करना है। हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसका बढ़िया सा घोल तैयार कर लेंगे। यहाँ हमने टोटल आधा कप पानी का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं कि हमने सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब बारी है इसे गर्म पैन में डालने की। यहाँ हमने एक पैन ले लिया है। पैन हमारा अच्छा खासा गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम मिल्क पाउडर के मिक्सचर को डाल देंगे जो हमने पहले से ही तैयार करके रख लिया था।
आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया घोल तैयार हुआ है हमारा। हमें इसे कंटिन्यू इसी तरीके से स्टर करते हुए मिक्स करना है। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे तो ये जल सकता है और कंटिन्यू स्टर करते हुए हम इसे पकाएंगे। लगभग एक मिनट के लिए पहले हम इसे पकाएंगे, फिर उसके बाद हम इसे और एक मिनट के लिए पकाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ। जब भी आप Condensed Milk बनाने के लिए मिल्क पाउडर खरीदें, सबसे अच्छा आप नेस्ले का मिल्क पाउडर लें। नेस्ले का मिल्क पाउडर थोड़ा सा स्वीट होता है और बहुत ही लो कॉस्ट में भी मिल जाता है। एक मिनट पूरे हो चुके हैं, एक से दो उबाल इसमें आने शुरू हो गए हैं। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें एक चौथाई कप घी ऐड कर देंगे और अब हम इसे फिर से कंटिन्यू स्टर करते हुए लगभग एक मिनट के लिए और पकाएंगे। टोटल दो मिनट पूरे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि Condensed Milk एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये थिक हुआ है और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं बहुत ही क्रीमी टेक्सचर है। ये जितना ठंडा होगा उतना ही ये थिक होते जाएगा। तो इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसे ठंडा करके एक सर्विंग बोल में सर्व कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारे Condensed Milk। आप इसे मिठाई मेड या मिल्क मेड भी कह सकते हैं। हमने इसे सिर्फ दो मिनट में तैयार किया है, एकदम मार्केट से अच्छी और मार्केट से सस्ती। इस Condensed Milk को आप एक महीने तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। आप इसे लड्डू बना सकते हैं, बर्फ़ी बना सकते हैं, पेड़े बना सकते हैं या फिर आप इसमें खीर में डाल सकते हैं। आप अनेक तरह की इससे मिठाइयाँ तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसी तरीके से क्विक और इनोवेटिव Recipe देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए मेरे वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे क्लिक करके मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। बगल में एक छोटी सी घंटी नजर आएगी, उसे भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आई होप आज की ये Recipe आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट में हमसे ज़रूर शेयर करिए।
मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी Recipe आपको अच्छी लगी होगी, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करेंगे और अपने एक्सपीरियंस कमेंट में हमसे ज़रूर शेयर करें। तब तक के लिए खाते रहिए और देखते रहिए Goldie's Kitchen। Thank you friends, bye bye.